Hello, my dear kids. How are you? I hope you all will be fine. I am right. Okay. Last class में मैंने आप लोगों को अलफाबेट A and B के बारे बताया था. और आज मैं आप लोगों को अलफाबेट C के बारे बताऊंगी. जो की इस अलफाबेट A to J का थर्ड लेटर है. C sound जब हम करते हैं तो आप कैसा सुनाई देता है? S यद क कैसा सुनाई देता है? S यद क तो C लेटर से सुरू होने वाले मैं कुछ वर्स बताऊंगी. C for cat. Cat means Billy. Cat means Billy. Billy आप लोगोंने देखा है ना? घर में चुहें के पीछे कौन भागती है? Billy. है ना? और जो की आवाज कैसे होती है? मियाँ, मियाँ. C for cat. C for cat. Cat means Topey. Cat means Topey. जब धूप लगती है तो आप सब Topey पहती निकलते रहना? C for car. C for car. Car means car गाडी. उसके कितने पहिये होते है? चार. कितने पहिये होते है? चार. C for car. C for car. C for car. कब किसे बोलते है? बाग के बच्चे को. बाग के बच्चे को क्या बोलते है? कर. फिर से? C for cat. C for cat. Cat means Billy. C for cat. Cat means Topey. C for car. Car means car गाडी. C for car. कमिर्स बाग का बच्चा. ठीक है? इसे आप लोग घर में प्रैक्टिस करेंगे. Thank you. Bye.